दस साल के बॉइफरेंट से प्रेगनेंट होने का दावा कर पिछले साल चर्चा में आई दया सुनन्द, सुद्र निर्सी क्योबा, नाम की रूसी लड़की की किस्मत सोशल मीडिया ने बदल दी है 14 साल की उमर में एक माह होने के साथ आज वो इंस्टाग्राम से हर महीने 5,000 पाउंड यानि 5,000 लाख रुपे करीब कमा रही है एक टीवी शो के दौरान उन्होंने बताया मेरे इस्टाग्राम और टिक टॉक जैसे प्लेटफॉर्म पर लाखों फॉलवर्स हैं जिसने हर महीने जिससे मैं हर महीने 5,000 पाउंड कमा लेती हूं मेरे पेडिन्स की कमाई मिलाकर मेरी कमाई के बरावर नहीं है रेप वाले मामले से चर्चा में आने एक बाद में शोशल मीडिया पर काफी लोग प्रिया हो गई थी सिर्फ इंस्टाग्राम पर ही नहीं उनके करीब 1,5 लाख फॉलवर्स हैं वे लाइब शोव का भी हिस्सा रह चुकी हैं आज मनशूर ब्रैंड्स और स्पॉंसर्स के साथ कमा रही हैं पैसे और दलब है कि देश दुनिया में नामालिक लड़कियों से गरवबती होने या माँ बनने की घटनाय अनुमन सामने आती रहती है मगर 10 साल का बच्चा भी किसी 13 साल की लड़की को प्रेगनेंट कर सकता है तो आप याकिन नहीं करोगे इसी अनों के मामले ने डॉक्टर को भी सोचने पर मजबूर कर दिया था एक टीवी शोपर उन्होंने अपने रिलेशन्शिप की पूरी जानकारी सुनाई थी जब इस मामले में संग्यान लेते हुए बच्चे इवान की जाच की गई तो डॉक्टरों ने बताया दस साल का एक लड़का स्पर्म का उत्पादन करने के लिए यौन रूप से परिवक है वे इस उम्र में पिता नहीं बन सकता जब की लड़की का कहना है कि कोई उसका और पार्टनर नहीं है लड़की की बात का शाइकलोजी ने भी समर्थन किया है हाना कि बाद में दया दार्याने कबूला था कि उसका दस साल के लड़के के साथ रिस्ता नहीं है बलकि उन्हें किसी दूसरी व्यक्ति ने प्रेग्नेंट किया था वे इस बात से सहज नहीं हो पा रही थी कि उनका रेफ हुआ था इसलिए उन्होंने जूट बोला था इस ख़बर के सामने आने के बाद दार्या दोबारा ओनलाइन पर चर्चा में आ गई थी